In this video we'll discuss what happens when Ketu transits over different houses. So so, अभी तक हमने केतु के बारे में बहुत से डिस्कशंस किए, केतु का क्या रेलेवेंस होता है, केतु कैसे फंक्शन करता है। तो केतु जो होता है इंटरसेक्शन पॉइंट होता है इलिप्टिकल प्लेन में। अर्थ और सन का जो इलिप्टिकल प्लेन है, इसके ऊपर जब भी मून ऊपर से नीचे जाता है, मून हमारे अर्थ का ऑर्बिट करता है और जब भी ऊपर से नीचे जाता है तो इंटरसेक्शन पॉइंट को केतु कहते हैं। ना ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इसका रेलेवेंस ये है कि इस पॉइंट पे आपका माइंड ज़ीरो हो जाता है, मतलब you are ignorant about that place. But इसका ये मतलब नहीं है कि आप उस प्लेस पे एग्जॉल्ट नहीं कर सकते। मैंने प्रीवियस वीडियोस में बहुत कवर किया है कि किस तरीके से केतु फंक्शन करता है, बट केतु के जो ट्रांजिट के रिजल्ट्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। केतु के महादशा के रिजल्ट्स डिफरेंट होते हैं और केतु का कंजंक्शन डिफरेंट होता है लोगों के प्लैनेट्स के साथ। हमेशा ध्यान रखना है कि केतु का जो कंजंक्शन होगा किसी प्लैनेट के साथ वो डिफरेंट होगा, केतु का महादशा डिफरेंट होगा और केतु का ट्रांजिट एक अलग ही रिजल्ट देता है। तो वही रिजल्ट हम इस सीरीज़ में कवर करेंगे। सो, केतु का काम है इग्नोर करने का, और केतु किसी भी जगह पे जब ट्रांजिट करता है तो उस जगह को कम्प्लीटली इनविजिबल कर देता है, उस जगह को ढक देता है। ये ट्रांजिट के रिजल्ट्स हैं, हमेशा ध्यान रखना है आपको। केतु जिस स्थान पे ट्रांजिट करेगा उस स्थान को ढक देता है, सीवियर कर देता है आपके लाइफ से, आपके लाइफ से हटा देता है, और उस जगह से रिलेटेड जो प्रोसेस चल रहे होते हैं वो आपको समझ में नहीं आते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना है कि केतु का ट्रांजिट अलग, महादशा अलग और केतु का प्लेसमेंट अलग, ये तीनों के तीन सिग्निफिकेंस हैं। तो केतु का जो ट्रांजिट है, अगर केतु आपके फर्स्ट हाउस में ट्रांजिट कर रहा है तो आपकी जो बॉडी है that is invisible to you, आपका जो पर्सनल केयर है that is invisible to you, invisible है, हटा हुआ है, केयरलेस हो अभी आप बॉडी के लिए, बॉडी को लेके। First house is your status, your personality, आपके अपने स्टेटस और पर्सनैलिटी को कैसे मेंटेन करना है, you are unaware about it, the thing is invisible in your life, that is not the priority of life. What is the priority? तो राहु को देखो, राहु जहाँ पे भी ट्रांजिट कर रहा होगा that will be the priority of life. But first house में केतु ट्रांजिट कर रहा है, it means your first house is invisible, severed, most ignored place for the time being.
केतु दूसरे स्थान पे ट्रांजिट कर रहा है, निश्चित है आपके पैसे खर्च होंगे। आपका जो बचाया हुआ धन है, हाथ में जो जमा पैसे हैं, आपका बिलोंगिंग्स है, वो चोरी होगा, थेफ्ट, गायब हो जाएगा, कहीं रख के भूल जाओगे। भूलना, ignorance, negligent, you will be negligent about second place. खाना पीना, फूड पॉइजनिंग बहुत ज़्यादा होती है लोगों को, गंदा खाना खा लेते हैं या फिर खाना क्या खा रहे हैं उस पर ध्यान नहीं रहता है, कुछ भी खा लो खा लो चलेगा। थर्ड हाउस में अगर आपका Ketu Transit कर रहा है तो ट्रांजिट करने की वजह से third house is your choices, focus. सबसे ज़्यादा डिस्टर्बेंस आपको लाइफ में तभी होगी जब केतु थर्ड हाउस में ट्रांजिट कर रहा होगा। फोकस मेंटेन्ड नहीं रहने देता है। स्पीच, क्या बोल रहे हो नहीं बोल रहे हो, इस बारे में क्लैरिटी आपको नहीं रहती है। बहुत बार आप ज़रूरत से ज़्यादा बोल जाओगे। You are ignorant and the process related to third house is invisible to you. Fourth house, आपकी आपकी आपका घर, आपकी माँ, नॉलेज। जब फोर्थ हाउस में Ketu Transit करेगा तो you will not at all study, पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाओगे आप, नॉलेज गैदर नहीं कर पाओगे। गैदर कुछ भी करने को फोर्थ हाउस से देखते हैं, any kind of gathering. Community, तो आपको आपकी कम्युनिटी से अलग कर दिया जाएगा। आपकी कम्युनिटी का मतलब है आपकी फैमिली से अलग रहने लगोगे आप। डेढ़ साल के लिए केतु चलता है तो डेढ़ साल के लिए आप अलग रहोगे। फिफ्थ हाउस में ट्रांजिट कर रहा है केतु तो you have no idea about your commitments. अगर आप कॉलेज में पढ़ रहे हो तो कॉलेज जाना बंद कर दोगे कुछ समय के लिए, स्कूल जाते हो तो स्कूल जाना बंद कर दोगे, पढ़ाई लिखाई से मतलब छूट जाता है इंसान का। ये हम हमेशा डेढ़ साल का ट्रांजिट रहेगा, डेढ़ साल के लिए ऐसा होगा, बाकी फिर ठीक हो जाएगा जैसे ये मूव करेगा। केतु छठे स्थान पे जाएगा तो छठा स्थान इग्नोरेंस का स्थान बन जाएगा। You will ignore that place, आपको उस प्लेस से मतलब ही नहीं रह जाएगी, तो आपको आपका काम नहीं दिखेगा, क्या काम करना है आपको पता ही नहीं होगा। एग्जाम्पल, आप हो सकता है कि चार पांच अपॉइंटमेंट्स हैं आपकी एक दिन में, अब चारों पांचों अपॉइंटमेंट्स को इग्नोर करोगे, सिंपल। तो इस तरीके से केतु बिहेव करता है जब भी वो सिक्स्थ हाउस में ट्रांजिट कर रहा हो। तो ट्रांजिट के रिजल्ट्स अलग होते हैं और प्लेसमेंट के और महादशा के अलग। ऑल्सो केतु का काम सीवियर करने का होता है, अलग कर देने का होता है। आप अपने कर्म से अलग हो जाओगे। फर्स्ट हाउस में जब ट्रांजिट करेगा तो आप अपने आप से अलग हो जाओगे, समझ ही नहीं आएगा आप क्या हो, घर के बेटे हो, किसी के बाप हो, नहीं समझ में आएगा आपको। सिक्स्थ हाउस में चलेगा, आप अपने काम को भूल जाओगे।
काम से अलग हटने रहोगे, लगोगे। सेवेंथ हाउस में जब केतु चलेगा तो लोगों से सेपरेट कर देगा आपको, लोगों से अलग कर देगा आपको। दूसरे स्थान पे चला तो आपको आपके पोजेशन से अलग कर दिया, थर्ड हाउस पे चला तो फोकस से अलग कर दिया, फोर्थ पे तो नॉलेज से, फिफ्थ पे तो बच्चों से अलग कर देना। ऐसे ही सिक्स्थ पे चला आपके काम से अलग कर दिया, सेवेंथ पे जब ट्रांजिट करेगा तो डेढ़ साल के लिए आपको लोगों से अलग कर देगा। अलग करना is the keyword. Ketu in transit मतलब अलग करते चलना। आप देखो आपके बर्थ चार्ट में केतु जहाँ पे भी ट्रांजिट कर रहा होगा, you are and your life is separated from that place. Ketu eighth house में चलेगा तो eighth house is immunity, eighth house is your capacity. अंदर के जितने भी इमोशंस होते हैं, eighth house is that memory होती है, तो मेमोरी फेड होने लगेगी डेढ़ साल के लिए। डेढ़ साल के लिए आपको अंदर में जो स्ट्रेस है, फ्रस्ट्रेशन है, ये अलग हो जाता है। तो एग्जैक्टली इसका ऑपोजिट होता है। केतु का एट्थ हाउस में ट्रांजिट बेस्ट ट्रांजिट माना जाता है after twelfth house. Eighth house में you are losing your frustration, जितने भी अंदर से फ्रस्ट्रेशन बना रखी है आपने बहुत टाइम से, you will lose all that stress, frustration, capacity, immunity, health, memory, ये सारी चीज़ें आप लूज़ कर दोगे। बहुत शांत रहने का टाइम होता है। नाइन्थ हाउस में जब ट्रांजिट करेगा तो नाइन्थ हाउस को सेपरेट कर देगा, फादर से separation. Ninth house is whatever you do imaginatively, आपकी खुद के इमेजिनेशन से किया हुआ काम is ninth house. तो इन सब चीज़ों से अलग कर देगा। बाल कटाना, आ, आपको, अम, जितने भी आप जैसे, स्वेटिंग होती है तो इन सब चीज़ों से अलग कर देता है आपको। Ninth house is struggle as well. जो जिम में आप एक्सरसाइज करते हो तो एक्सरसाइज करके जो आप लूज़ करते हो weight, that exercise is the friction, that is eighth, capacity is eighth house, you using your capacity is ninth house. So तो जो यूज़ है ना वो आपका ख़त्म कर देता है। बेसिकली जो लाइफ के स्ट्रगल्स होते हैं वो नाइन्थ हाउस से देखा जाता है। एट्थ हाउस आपकी, आप कितना स्ट्रगल कर सकते हो, ninth house is actually you struggling in your life, and ninth house is also release की बहुत चीज़ें आप छोड़ते चलते हो। तो नाइन्थ हाउस को प्रॉपरली अगर समझो तो आपके लाइफ में सबसे लेस स्ट्रगल रह जाता है, स्ट्रगल रह ही नहीं जाता है। लाइफ में स्ट्रगल आप नहीं कर पाते हो। स्ट्रगल का मतलब एफर्ट्स से, आप एफर्ट्स डाल पा रहे हो, नहीं डाल पा रहे हो।
Tenth house is you putting yourself to rest. तो जब केतु टेंथ हाउस को ट्रांजिट करेगा तो बिल्कुल ही रेस्टलेस टाइम पीरियड चलेगा आपके लिए। आपको रेस्ट से अलग कर देगा, आपको शांत बैठने ही नहीं देगा। आपके जो भी रिकॉर्ड्स होंगे, टाइटल डीड्स होंगे, जो भी एग्रीमेंट्स होंगे, वो सारे चोरी हो जाएंगे या गायब हो जाएंगे। बहुत टाइम से रखा हुआ कोई सामान होगा जो मिलेगा नहीं आपको। चीज़ें गायब हो जाने की आदत, मतलब वहाँ पे चीज़ें जो बहुत टाइम से रखी हुई, जैसे लॉकर रूम में आपने लॉकर में अपने बहुत टाइम से बचपन की फ़ोटो रखी हुई है, केतु चला दसवें स्थान पे, वो गायब हो जाएगी। टेंथ हाउस is storage, क्या क्या स्टोर किया है आपने अपने लाइफ में अभी तक। इलेवेंथ हाउस is friends, Ketu ग्यारहवें स्थान पे चलेगा, दोस्तों से अलग कर देगा, सिंपल। सैलरी है, सैलरी से अलग कर देगा। और ट्वेल्थ हाउस में चलेगा तो एक्सपेंडिचर्स से अलग कर देगा। That's why Ketu's transit in twelfth house is best. बारहवें स्थान पे चला तो आपको खर्चे से अलग कर दिया। You are ignorant about your expenditures अगर वो प्लेस्ड है ट्वेल्थ हाउस में, बट अलग करना तब जब Ketu Transit करेगा। तो Ketu Transit करेगा तो you will be separated from twelfth house, खर्चों से अलग, लोग क्या कर रहे हैं इनसे अलग। सो, इसीलिए केतु को अंडरस्टैंड करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि ये ट्रांजिट में डिफरेंटली बिहेव करता है, सीवियरेंस और प्लेसमेंट में ignorance. So this is how you interpret Ketu through different houses in transit. For more, stay tuned and subscribe.